हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel electrical walla में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग धमाल में होंगे और कमाल में होंगे। तो आज हम भी धमाल मचाने वाले हैं। आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा यूट्यूब पे सर्च करने वाला Topic है कि earthing और rccb में क्या फ़र्क है, क्या दोनों का काम एक ही होता है या अलग-अलग होता है। तो आज हम उसी पे बात करेंगे और कौन सा ज़्यादा बेटर होगा, earthing ज़्यादा बेटर होगा या आपका rccb ज़्यादा बेटर होगा। तो उससे पहले चलिए थोड़ा सा मूड को ठीक कर लिया जाए कि आप लोगों को पढ़ने में बहुत ही अच्छी मदद मिलेगी। तो अर्ज़ करता हूँ, मुझसे नफ़रत करने वाले कमाल के हुनर रखते हैं, मुझसे नफ़रत करने वाले कमाल के हुनर रखते हैं, मुझे देखना भी नहीं चाहते, मुझे देखना भी नहीं चाहते और मुझसे नज़र भी नहीं हटाते। तो I hope आप लोगों को थोड़ा सा अच्छा लगा होगा और मूड थोड़ा बहुत फ्रेश हो गया होगा। तो चलते हैं अपने Topic की तरफ, earthing और rccb में क्या फ़र्क है, दोनों का काम क्या है। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं earthing की, आप लोगों को earthing अच्छी तरह पता होनी चाहिए क्योंकि earthing बहुत पहले से चलता आ रहा है। rccb अभी कुछ दिन पहले या कुछ दिन पहले क्या ये बात की चीज़ें हैं, earthing हमारे पुराने के ज़माने में किए जाते थे। तो वो क्या होता था और वो क्यों किए जाते थे। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं यहाँ पे फेज़, न्यूट्रल और earthing के बीच डिफरेंस क्या होता है, तो आप लोगों को आसानी होगा समझने में कि earthing क्यों किया जाता था और अभी भी क्यों किया जाता है। तो सबसे पहले हम आसान सी भाषा में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि फेज़, न्यूट्रल और earthing ये तीनों चीज़ें क्या होती है। फेज़ क्या होता है, फेज़ से करंट जाता है ना, फेज़ से करंट जाएगा, न्यूट्रल से वापस आएगा, आपका लोड जो है वो चल पड़ेगा, यानी जो लोड है आपका वो काम करेगा। मान लेते हैं कोई बल्ब है तो आपका ये बल्ब ग्लो हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा फेज़ और न्यूट्रल तो क्लियर हो गया कि फेज़ से करंट जाएगा, न्यूट्रल से वापस आ जाएगा। लेकिन earthing उस वहाँ पे क्या काम करता है, तो earthing क्या करता है, आपको leakage current को बाईपास करता है। leakage current क्या होता है, जो करंट अनवांटेड हो। समझ लेते हैं आपका एक आयरन है, ये आपका आयरन है जिससे आप प्रेस करते हैं, ठीक है, इससे वायर निकला हुआ है, एक फेज़ है, एक न्यूट्रल है, तीन वायरें रहती हैं, आप लोगों ने देखा होगा। तो एक वायर जो होता है earthing वाला वो बॉडी से कनेक्ट होता है, एक फेज़ होता है, एक न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, फेज़ से करंट जाता है, न्यूट्रल से वापस आता है और आपका प्रेस ऑन हो जाता है, काम करने लगता है। लेकिन earthing वहाँ पे क्या करता है, मान लेते हैं कभी-कभी किसी वजह से, वजह बहुत सारी हो सकती है, फेज़ कट गया या न्यूट्रल कट गया, फेज़ कटने की वजह से प्रेस के बॉडी में टच हो गया, तो ये जो करंट है ये बॉडी पे भी आएगा, इसके बॉडी पे भी आएगा। और जब इसके बॉडी पे आएगा, जब आप उसको छुएंगे, आप उससे लेकर के प्रेस करेंगे, तो अगर आपका हाथ टच हो जाता है उसमें, तो ये करंट आपको लग सकता है, क्योंकि करंट है तो लगेगा ही। तो यहाँ पे earthing इसलिए किया जाता है कि ये जो leakage current है, जो अनवांटेड करंट है, जो हमें ज़रूरत ही नहीं, जो हमारे लिए ख़तरनाक है, उसको ये earthing क्या करता है, बाईपास कर देता है। बाईपास का मतलब इसको ग्राउंड में लेके चला जाता है। अब earthing कैसे किया जाता है उसको तो समझ लेते हैं। क्या होता है, हम अपने घरों के बाहर क्या करते हैं, एक रॉड गाड़ते हैं आयरन का, जो भी हो आपका, कपड़ का हो, एल्युमिनियम का हो, उसमें बहुत सारे ऐसे प्रोसेस होते हैं earthing का। हम कॉयल डालते हैं, उसके बाद सॉल्ट डालते हैं, पानी डालते हैं, और इसका वैल्यू फाइव मिल फाइव ओम से लगभग नीचे ही रखते हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि फाइव ओम से नीचे रहेगा, रेसिस्टेंस वैल्यू कम होगा तो करंट उसी तरफ जाएगा। हमारे बॉडी का रेसिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो उसी जगह अगर करंट के पास दो ऑप्शन है, मान लेते हैं यहाँ पे करंट के पास दो ऑप्शन है, एक तो earthing जो आपका फाइव ओम्स का है मान लेते हैं, और एक आपका बॉडी जो काफ़ी ओम्स का है, यानी हज़ारों में ओम्स है हमारे बॉडी का। तो जब हम इसको छुएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन इसके पास ये भी है, तो करंट हमारे बॉडी से क्यों जाएगा, क्योंकि जहाँ पे लो रेसिस्टेंस होता है वहाँ पे करंट जाता है। तो लो रेसिस्टेंस यहाँ है तो ये सीधा बाईपास हो जाएगा ग्राउंड में, हम इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा। तो अब हम बात करते हैं rccb। rccb का, का क्या काम है? अगर ये हमें करंट से बचा ही देता है तो rccb का काम क्या है? तो देखिए rccb का फंक्शन कुछ और है, ये भी leakage current को डिटेक्ट करता है, लेकिन ये भी आपको इलेक्ट्रिक शॉक से बचाता है। तो ये थोड़ा एडवांस फॉर्म है, ये थोड़ा पुराने ज़माने का है। इस ये क्या करता है rccb, पहले उसको देख लेते हैं। आपका rccb same to आपका mcb की तरह दिखता है। वहाँ पे एक बटन होता है जिसको पुश बटन बोलते हैं, ठीक है। वो पुश बटन के क्यों होता है, किस लिए होता है, हम आपको बताते हैं। यहाँ पे एक वैल्यू सेट होता है 25 मिली एम्पियर जितना भी हो। अब rccb क्या कहता है कि हम जब भी leakage current फ्लो होगा 25 मिली एम्पियर से ज़्यादा या थोड़ा सा भी कम या थोड़ा सा भी ज़्यादा, तो हम आपको यहाँ पे करंट नहीं जाने देंगे, यानी हम सर्किट को बंद कर देंगे। अब ये कैसे होता है, देखिए क्या हुआ कि हमारा 5 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, 5 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, रेगुलर फ्लो हो रहा है। आपने इसको एक फ्रिज में दे रखा है और फ्रिज में दे रखा है तो मान लेते हैं leakage current इसके ऊपर फ्लो होने लगा, मान लेते हैं ये फेज कट गया, ये बॉडी के ऊपर करंट फ्लो होने लगा। अब इस बॉडी के ऊपर अगर करंट फ्लो होगा तो क्या हो, इसका मतलब अगर 5 एम्पियर करंट इससे फ्लो हो रहा है, 5 एम्पियर करंट इससे फ्लो हो रहा है, तो इसमें वापस भी 5 एम्पियर ही जानी चाहिए, ठीक है। थोड़ा बहुत कम बेस हो सकता है 25 मिली एम्पियर थोड़ा सा इधर उधर, लेकिन 25 मिली एम्पियर से थोड़ा सा भी फ्लक्चुएशन हुआ, मान लेते हैं यहाँ पे 5 मिली 5 एम्पियर करंट जा रहा है, यहाँ पे 4 एम्पियर करंट पहुँचा, तो बाकी का करंट कहाँ गया भाई? leakage current में आपका rccb क्या कहता है कि हम 25 मिली एम्पियर भी 25 मिली एम्पियर करंट ही थोड़ा बहुत इधर उधर होगा तो हम काम करेंगे। अगर एक एम्पियर करंट के आसपास अगर हो गया या 25 मिली एम्पियर से थोड़ा सा भी कम या ज़्यादा हो गया तो हम यहाँ पे इसको ब्रेक कर देंगे, आपका सर्किट काम नहीं करेगा। तो rccb क्या करता है, एक तो आपका जो leakage current है उसको डिटेक्ट करता है, और जब उसको डिटेक्ट करता है तो ये क्या कर देता है, उस सर्किट को बंद कर देता है। तो यहाँ पे भी आप leakage current जो है आपको नहीं लगेगा, यानी इलेक्ट्रिक शॉक से आपको ये बचा लेता है, earthing भी इलेक्ट्रिक शॉक से बचा लेता है। तो यहाँ पे earthing क्या करता है कि भाई कोई भी वायर है उसमें leakage current फ्लो हो रहा है किसी भी सर्किट में, तो earthing क्या करता है, कहता है कि आप आ जाओ लेकिन हम आपको बाईपास कर देंगे, जो आपका यूजर है उसको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगने देंगे।
ये क्या करता है, leakage current को आने देता है और ये बाईपास कर देता है और जो आपका लोड है वो वर्किंग कंडीशन में होता है। लेकिन यहाँ पे rccb ये नहीं कहता। rccb कहता है थोड़ा सा भी अगर गड़बड़ हुआ, leakage current हुआ तो हम आपको जाने भी नहीं देंगे और सर्किट को ऑफ कर देंगे। तो I hope मेरे वीडियो से आप लोगों को जानकारी मिली हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप लोगों के हेल्प की बहुत ही ज़्यादा जरूरत है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले Topic के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।